हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात कहना चाहूँगा जो कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। एक सीमेंट सेक्टर से रिलेटेड एक वीडियो यहाँ पे बना दिया है, वो अगर आप देख सकते हो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। उसी के साथ साथ कुछ और वीडियोस मैंने यहाँ पे बनाए थे, जैसे कि टाटा ग्रुप का एक छुपा रुस्तम शेयर, डेफरी शेयर एंड आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन कैसे रहेंगे बाजार में। तो ये सारे वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये मैं इसलिए बार बार बताता हूँ क्योंकि नोटिफिकेशन का इशू बहुत सारे लोगों के साथ हो रहा है, उन तक ये वीडियोस का लिंक नहीं जा रहा है, इसीलिए। तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड आप लोगों का ही कुछ सवाल होते हैं, जैसे कि सर बाजार इतने टॉप लेवल पे चल रहे हैं, अभी लास्ट वीडियो भी कुछ आप लोगों ने देखा होगा, सो इतने हायर लेवल पे बाजार चल रहा है, पीई रेशो भी अगर हम लोग बात करें यहाँ पे बहुत ही हायर लेवल पे है। आपने ये भी बता दिया कि पिरामिड के हिसाब से हम लोगों ने अगर इन्वे-, इन्वेस्ट करना ही है, निवेश करना ही है, तो अभी फ़िलहाल हम लोग इस लेवल पे, तो हमारा इन्वेस्टमेंट बहुत ही छोटा होना चाहिए, बहुत ही, मतलब अगर सौ शेयर अगर आप खरीदने का मन बना रहे हो तो हार्डली आप लोगों ने पाँच छः शेयर के आसपास ही खरीदने चाहिए, क्योंकि टॉप पे बैठे हुए हैं, राइट। तो उसके बाद नेक्स्ट सवाल एज यूजुअल आप सभी लोगों का कि सर अगर खरीदना ही है इस ले-, मतलब इतने हायर लेवल पे, तो कौन से शेयर खरीदने चाहिए। सो यही बहुत सारे लोग बार बार सवाल पूछ रहे हैं, तो उसी का जवाब विथ लॉजिक देना चाहूँगा। सो दोस्तों, जो मेरे वीडियोस रहते हैं ना, वो दस मिनट के पंद्रह मिनट के क्यों रहते हैं, क्योंकि मैं उसमें लॉजिक शेयर करता हूँ। अगर सिर्फ स्टॉक का नाम बताना है तो उसके लिए कम्युनिटी पोस्ट, मतलब बोलते हैं ना, वो टैब भी है, वहाँ पे भी मैं पोस्ट कर दूंगा, बट उसमें कोई मज़ा नहीं है, वो तो मैं फिर रिकमेंडेशन बन गया। मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश करता हूँ कि अगर सिलेक्ट करना है तो उसके पीछे का लॉजिक क्या है, राइट। कोई भी शेयर देखिए, अगर कोई भी, अगर हम लोग बात करें राकेश झुनझुनवाला की बात करें, वॉरेन बफे की बात करें, ये कोई भी शेयर खरीदते हैं मतलब क्या करते हैं, बाय करते हैं एंड सेल, ये इतना ही रहता है Stock Market में। बाय के ऊपर प्लेस करो एंड सेल के ऊपर प्रेस करो, आपका प्रॉफिट हो जाएगा। बट वो बाय प्रेस करने से पहले उसके पीछे कितने टाइम का रिसर्च रहता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग कितना कमाओगे। आपको लगता है कि BUY करना कितना आसान है, क्योंकि अभी सब कुछ डिजिटल हो चुका है। आप लोगों ने देखा होगा बहुत ही अच्छे अच्छे ब्रोकिंग कंपनी भी आ चुके हैं जिन्होंने आप लोगों को मोबाइल मतलब हाथ में लाके सब कुछ बाय सेल की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की है। आप लोगों ने देखा होगा वेब सीरीज़ की कैसे वहाँ पे ट्रेडिंग पहले होती थी, रिंग आप लोगों ने देखा होगा, राइट। तो बताने का मकसद क्या है, ये इतना आसान नहीं है मार्केट कि आपको लगता है कि सिर्फ बाय बटन दबाना है, वो तो कोई भी दबा देगा, वो तो मतलब बोलते हैं ना फर्स्ट स्टैंडर्ड का बच्चा भी बता देगा, मतलब उसको भी अगर आप बोल दो कि प्रेस करो तो वो भी कर लेगा। बट उसके पीछे का लॉजिक क्या है कि वो शेयर अगर आपको खरीदना है, इतने हायर लेवल पे खरीदना है, क्यों खरीदना है, उसके साथ रिस्क क्या रहेगा, ये सब कुछ देखेगा कौन, तो ये हम लोगों को देखना है। उसके पीछे मैं आप लोगों को लॉजिक बता रहा हूँ, इसलिए इतने टाइम यहाँ पे लगता है। सो दोस्तों, जै-, जैसे कि मैंने आपको कहा कि हम लोग ऑलरेडी पिरामिड को फॉलो कर रहे हैं, मतलब हम लोग टॉप पे बैठे हुए हैं, राइट। सो टॉप पे बैठे हुए तो हमारा इन्वेस्टमेंट बहुत ही कम, मतलब ना के बराबर यहाँ पे है, बट कुछ तो कुछ यहाँ पे छोटा मोटा यहाँ पे चालू रहता है। सो ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं कि यहाँ पे कौन से स्टॉक को यहाँ पे खरीदना चाहिए। तो मैं इससे पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ, रिजल्ट ये सबसे बड़ा हथियार है हम लोगों के लिए। ये रिजल्ट मतलब क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो अभी यहाँ पे चल रहे हैं, वहाँ पे जिन जिन कंपनीज ने आपको अच्छे रिजल्ट दिखाए उन कंपनीज के ऊपर आप लोग दाव खेल सकते हैं। दोस्तों मैं ऑलरेडी आप लोगों को एक डीप वीडियो बना के बता चुका था। क्या बता चुका था कि ये जो मार्केट में इतना पैसा आ चुका है फॉरेन इन्वेस्टर का, इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई है कि गधा कौन सा और घोड़ा कौन सा वो समझ में नहीं आ रहा है। कुछ स्टॉक ऐसे हैं जो कि वाकई में घोड़ा है, मतलब ज़बरदस्त दौड़ रहे हैं, घोड़ा कैसा दौड़ता है आप लोगों को पता है, बट उसमें गधा कौन सा है वो भी समझ में नहीं आ रहा है। सो ये समझने के लिए आपको क्या हेल्प होगी, कंपनी के नंबर्स समझा देंगे कि यस किसी कंपनी के नंबर्स वाकई में अच्छे हैं तो वो डिजर्व करता है। 14,000 क्या, वो तो आगे जब 20 भी हो जाएगा निफ्टी तो वो भी स्टॉक ऊपर ही तो रहेगा, क्योंकि रिजल्ट डिजर्व करते हैं कि नहीं वो कंपनी के, कि अगर वो अच्छे रहेंगे तो उस लेवल पे रहने के लिए। बट अगर किसी कंपनी के रिजल्ट ही नहीं है, वो स्टॉक दिखा रहा है कि उसके year on year basis result down है, अच्छा खासा, अ, परफॉर्मेंस नहीं है, ईपीएस नेगेटिव में है और फिर भी कंपनी टॉप पे बैठी हुई है, मतलब कुछ तो गड़बड़ है। सो ऐसे स्टॉक को तो मतलब इस लेवल पे खरीदना मतलब डेंजरस डिसीजन है। इतना तो मैं सिंपल लॉजिक आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। सो ऐसे कौन से कंपनीज है, क्योंकि अभी तक बहुत सारे कंपनीज के रिजल्ट आ चुके हैं एंड जिन जिन कंपनी ने अच्छे रिजल्ट दिए हैं उन कंपनीज के ऊपर आप सबसे पहले क्या कर सकते हो, यहाँ पे नाम उनका रिकॉर्ड करके रख सकते हो। सो क्या इतना ही करना है? ऐसा नहीं। उसके बाद जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि आप लोग और एडिशन करो ना, फिल्टरेशन लगाओ ना, मतलब अगर आपको डेट फ्री मिल गया तो उसमें तो और भी बढ़िया है, जैसे मैं हमेशा दिखाता हूँ। देखिए रिजल्ट हो गया, उसके बाद डेट फ्री अगर कोई है कंपनी तो और अच्छा है, उसको और साइड में कर दो। ये ना प्रैक्टिकली तभी पॉसिबल होगा जब आप लोग करोगे। बहुत सारे लोग मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ सुनते हैं वीडियो को, प्रैक्टिकली पेन पेपर लेके या फिर नोटपैड पे आप लोगों ने चीज़ें करनी चाहिए कि ये ये कंपनी के रिजल्ट हुए, इनके नाम लिखने के कौन कौन से कंपनी के रिजल्ट अच्छे हैं वो देखने का, उसके बाद डिफरेंट कलर से उनको सर्कल करने का कि यस ये कंपनी डेट फ्री भी है। अगर आप ये प्रैक्टिकली खुद करोगे ना तब आप लोगों को आंसर मिलना शुरू हो जाएगा कि यस ये कंपनी सिक्योर्ड है। देखिए गिरना जंप करना ये हमारे हाथ में नहीं है। मैं बार बार बोलता हूँ जो चीज़ आपके हाथ में नहीं ना उसका सोचा ही मत। सर मैंने खरीदने के बाद गिर गया तो, तो गिर गया तो गिर गया, वो स्टॉक अच्छा है इसीलिए वो क-, कल आके कमबैक करके तेरे को प्रॉफिट दे देगा। ये मत सोचना कि तूने BUY करने के बाद वो गिरेगा ही नहीं, ऐसा है ही नहीं और हो भी नहीं सकता। तू कल जाके कोई स्टॉक खरीदेगा तो वो कभी ना कभी नीचे आना ही है, तेरे बाइंग प्राइस के भी नीचे आना है। तो इसीलिए तो वॉरेन बफे ने कहा है कि आपके पोर्टफोलियो में जो स्टॉक है उसको 50% डाउन देखने का आपका हिम्मत होना चाहिए, वरना मार्केट में तो आप हर एक स्टॉक को बेच के आओगे। सो ये इतना बड़ा मैं आप लोगों को लेक्चर क्यों देता हूँ कि वरना आप लोग कोई भी स्टॉक में एंटर, एंटर तो बच्चा भी कर लेगा कल जाके, बट उसके बाद मार्केट गिरेगा तो हिम्मत नहीं होती है। अभी सब कुछ अच्छा लग रहा है क्योंकि बाजार हरा भरा चल रहा है, करेक्शन भी आ जाते हैं तो छोटा मोटा हो जाता है। जिस दिन बड़ा करेक्शन होगा ना तब देखेंगे कि कितने रिटेल इन्वेस्टर प्रेशर में आके लॉस में निकल जाएंगे। 2-3 दिन मार्केट नीचे जाने दो, सब भाग के, मतलब बोलते हैं ना जितना कॉन्फिडेंस है सब टूट जाएगा। सो ये कॉन्फिडेंस कब गेन होगा? जब आप ये खुद करोगे तभी। मैं बोलने से आपको कॉन्फिडेंस टेम्पररी मिलेगा, फिर बाद में आप लोग वापस बोलेंगे सर वीडियो बना दीजिए वरना डर लग रहा है, तो फिर आप मेरे वीडियोस को सुन के मोटिवेट हो रहे हो, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। सो अगर आपको खुद को करना है तो ये सारी चीज़ें करनी चाहिए कि स्टॉक्स के नाम लिखो, जो रिजल्ट अच्छे है उसको रिकॉर्ड करो, एस्टिमेट्स को बीट के उनको नंबर मतलब उनको अलग से सर्कल करो। अगर डेट फ्री मिलेंगे तो और अच्छी बात है। क्या यही स्टॉक क्या आने वाले फ्यूचर में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे, क्या इनकी रिक्वायरमेंट है? अगर कोविड वापस बढ़ता है तो क्या ये अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे? अगर वो भी रहेगा तो और उनको सर्कल कर, मतलब उतना आप लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ना शुरू हो जाएगा। सो ये अगर आप लोग स्टडी करते हो खुद बैठ के तभी कुछ चमत्कार हो सकता है, वरना मेरे वीडियोस तो आते जाते रहेंगे और आप लोग एंटरटेन यहाँ पे होते रहोगे। सो इसी को पकड़ के कुछ मैं आपको एग्जांपल दिखाना चाहूँगा। अगेन यहाँ पे साफ-साफ लिखना चाहूँगा, बोलना चाहूँगा कि ये मेरे रिकमेंडेशन नहीं है, बहुत सारे लोग इसको रिकमेंडेशन समझेंगे तो मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, बट पहले मैं ऐसे सिर्फ वीडियो बनाता था, फिर बाद में लोगों को समझ में नहीं आ रहा था, तो इसलिए मैंने कुछ स्टॉक्स के साथ एग्जाम्पल भी देना शुरू किया और वो आज अच्छे खासे चल भी रहे हैं। सो दोस्तों अगेन कहना चाहूँगा, जैसे कि टीसीएस, अभी बहुत सारे लोगों का वही ताना रहेगा कि सर कितनी बार टीसीएस बोलोगे, क्या आपको पैसा मिलता है? अरे भाई अच्छे स्टॉक बताने के लिए क्यों पैसा मिलेगा? क्या रतन टाटा के पास पैसे की कमी है? राइट? वो उ-, उन्होंने ही आप लोगों के लिए बायबैक लाया था कि ले लो एक्स्ट्रा प्रीमियम के ऊपर, बट स्टिल मैंने आपको क्या बोला था कि मैं बायबैक में नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि मेरा कॉन्फिडेंस था, क्योंकि मैं खुद स्टडी करता हूँ। अगर आप स्टडी नहीं करोगे, मेरे सिर्फ बातों को सुन के अगर आप किसी भी स्टॉक में एंटर करते हो या फिर किसी के भी बातों में आके अगर आप स्टॉक में एंटर करते हो एंड उसके नेक्स्ट दिन कभी स्टॉक नीचे क्रैश हो जाता है, फिर आप लोगों का कॉन्फिडेंस हिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपका डिसीजन तो नहीं था। सो, ये तभी गेन हो सकता है जब आप खुद करोगे। जैसे मैं बोलता हूँ कि टीसीएस 3000 ना बायबैक नहीं दूंगा, अरे 3 छोड़ो मैं 4000 पे भी नहीं दूंगा, सोने की मुर्गी कौन बेचेगा, इतना डिविडेंड मिलता है, स्टॉक इतना बढ़िया है, रतन टाटा जी का नाम है, नंबर 2 कंपनी है, आईटी सेक्टर में नंबर 1, मतलब इतना सब कुछ होने के बाद, हाँ अगर आपका टारगेट अचीव हो गया तो बात डिफरेंट है, बट अगर आपको इन्वेस्टमेंट ही करनी है तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई ख़राब कंपनी है। एंड जैसे मैंने कहा इनके क्वार्टर थ्री के नंबर्स कैसे थे, आउटस्टैंडिंग थे, एस्टिमेट्स को बीट कर दिया। 10 साल में जैसे क्वार्टर थ्री के नंबर नहीं है उतना उन्होंने शानदार दिखाया है। सो ये स्टॉक गिरता है तो अरे जितना गिरे उतना अच्छा है, तो हम लोग नीचे से खरीदने की कोशिश करेंगे। तो अच्छे क्वालिटी स्टॉक में कभी ये नहीं होना चाहिए सर बार बार वही स्टॉक क्यों, अरे थोड़ी ना हम लोग कपड़े चेंज कर रहे हैं, जो स्टॉक अच्छा है, मतलब सुनते वक्त हम लोग बोलेंगे कि राकेश झुनझुनवाला, बट राकेश झुनझुनवाला ने टाइटन का स्टॉक आज तक उन्होंने होल्ड किया है, कब से उन्होंने स्टार्ट किया था काउंट कर लो कितने साल हो गए। सो ये कौन देखेगा, सिर्फ पैसा दिखता है आप लोगों को, बुरा मत मानना बट ये सच्चाई है जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। सो टीसीएस जैसे मैंने कहा कि नंबर्स अच्छे हैं तो एक अच्छी बात है, आईटी सेक्टर की रिक्वायरमेंट है ये भी अच्छी बात है, एंड प्लस डेट फ्री भी है। सो लॉन्ग टर्म के लिए खेलना है किसी को तो ये भी स्टॉक बहुत ही अच्छा है। अगर आप चाहो तो फर्दर स्टडी कर सकते हो, डिसीजन ले सकते हो। मेरे मतलब मेरे इस वीडियो को देख के मोटिवेट मत होना, क्योंकि जैसे मैंने अभी आप लोगों को इतना सब कुछ बताया वो फेल हो जाएगा। सो टीसीएस बेस्ट स्टॉक है, जैसे मैंने कहा रिजल्ट से लेके सब कुछ यहाँ पे बढ़िया, मैनेजमेंट से लेके सब कुछ बढ़िया नज़र आ रहा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अगेन जो आप सभी लोगों को पता है इन्फोसिस, वही स्टॉक देखने को मिलेंगे क्योंकि वो अच्छे हैं।
सर इन्फोसिस बीच में आपको पता है कि यहाँ पे इनके ऊपर एलिगेशन लगाए थे और 500 तक आया था जब वो स्टॉक लगभग साढ़े आठ सौ का था। सो यही तो खास बात है कि मैनेजमेंट अच्छा रहेगा। देखिए आरोप तो इनके ऊपर भी लग सकते, कल मेरे ऊपर भी कुछ भी आ सकता है, बट अगर आप प्रॉपर मैनेजमेंट चुनते हो, अच्छी कंपनी चुनते हो तो वापस कमबैक करेगी। और वो झूठे आरोप थे, इसीलिए तो हम लोग अच्छे स्टॉक चुनते हैं कि कल टीसीएस के ऊपर भी कोई विसल ब्लोअर आके आरोप लगा सकता है, उंगली रख सकता है, बट हम लोगों को पता है कि उनका मैनेजमेंट अच्छा है। सो इन्फोसिस में भी वही हुआ था कि वो 500 तक गया, बट तभी मैंने वीडियो का बनाया था कि होल्ड कीजिए। बहुत सारे लोगों ने तभी तक ये भी कह दिया कि ये सत्यम बनेगा करके, तो मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बनाया क्या ये नेक्स्ट सत्यम बनेगा, तो नहीं। सो आज आप देख सकते हो कि वो टॉप पे है, तो इसीलिए हम लोग पे करते हैं कि उनका मैनेजमेंट अच्छा है, इनके रिजल्ट अच्छे है, डेट फ्री कंपनी है, लीडिंग कंपनी है, आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी है। सो ये कहना चाहूँगा कि अगर इस हायर लेवल पे अगर आप खेलना चाहते हो तो इन स्टॉक्स के ऊपर आप फोकस यहाँ पे रख सकते हो। खरीदना है नहीं खरीदना है ऑब्वियसली वो आपकी मर्जी। देन अगर हम लोग बात करें तो विप्रो, विप्रो में खरीदने जाओ तो मैं बहुत बार लोगों को मना कर देता हूँ क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर में इतना पेशेंस नहीं है। अगर जिसमें पेशेंस है ना उसके लिए पता है ये स्टॉक कितना बड़ा सोना है, वो बहुत ही गजब का स्टॉक है। बोलने के लिए सब बोलते हैं कि नहीं नहीं हम लोग पेशेंस रखेंगे, बट जिस दिन नहीं भागेगा ना उस दिन आप लोग तकलीफ में आओगे। सो विप्रो है गजब का, रिजल्ट बढ़िया, सब कुछ बढ़िया देखने को मिला है, तो अगर आप चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो। Then HCL technology outstanding stock, result अच्छा आ गया, स्टॉक गिर गया, कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, नंबर्स अच्छे हैं। मैं लॉन्ग टर्म की बात करता हूँ, शॉर्ट टर्म की कोई गारंटी नहीं, शॉर्ट टर्म में ये और भी गिर सकता है, लॉन्ग टर्म में स्टॉक ऊपर ही जाते हैं अच्छे वाले। सो उसमें भी अगर आप चाहो तो इन स्टॉक्स के ऊपर नज़र रख सकते हो जो कि आईटी सेक्टर के स्टॉक है। सो ट्रेंड के साथ अगर हम लोग रहेंगे, सेक्टर के साथ अगर रहेंगे, अच्छे स्टॉक के साथ रहेंगे तो अच्छा मुनाफा हम लोग को गिरावट होने के बावजूद भी फ्यूचर में हो सकता है। देन अगर हम लोग बात करें एच डी एफ सी BANK, मैंने ऑलरेडी ये वीडियो बनाया था, आप लोगों ने देखा होगा कि दुनिया का मुझे नहीं पता, मुझे तो इनके नंबर्स अच्छे लगे लॉन्ग टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म में गिरावट हो सकती है, कल कुछ भी हो जाए, हम लोगों को उससे मतलब नहीं है। हम लोगों को देखना है तो लॉन्ग टर्म का गेम देखना है। सो, ज़रूर कहना चाहूँगा लॉन्ग टर्म के हिसाब से इनके नंबर्स डिसेंट रहे, कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नज़र नहीं आई। सर कल क्या मतलब ये डायरेक्टली पंद्रह सौ हो जाएगा वो पता नहीं, शॉर्ट टर्म में कुछ भी होता है, मैं बार बार बोल चुका हूँ आप लोगों को, ये शॉर्ट टर्म का ये प्रेडिक्शन है ना, इसको छोड़ दो करना। लॉन्ग टर्म में देखो, लॉन्ग टर्म में क्या ऊपर जाएगा तो डेफिनेटली जाएगा, बट वक्त देना आपको आना चाहिए। सो, ऐसे स्टॉक को अगर आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे पकड़ के बैठोगे, ये जितने स्टॉक्स मैंने दिखाए तो ज़रूर मतलब आने वाले अभी तो क्वार्टर थ्री मतलब कल से तो पूरा लिस्ट ही शुरू होने वाला है नंबर्स, तो आप लोगों ने लिस्ट बना के रखनी है कौन से कंपनी के नंबर्स अच्छे हैं बुरे हैं और डेट फ्री है, जो अभी मैंने शुरुआत में बताया ना, एंड उसके बाद आप अकॉर्डिंगली डिसीजन वहाँ पे ले सकते हो। सो ये सारे स्टॉक आप लोगों ने क्या करने, नोट डाउन करके यहाँ पे स्टडी करना है। और जैसे मैंने कहा जिन कंपनी के नंबर अच्छे नहीं आते उनको आप लोगों ने अवॉइड करना है, क्योंकि इस हायर लेवल पे आप ऐसे कंपनीज को पकड़ रहे हो जिनके नंबर्स भी अच्छे नहीं है एंड वो टॉप पे बैठी है।
तो फिर टॉप पे क्यों बैठी है उसका आंसर ही नहीं है। तो बस ऐसे ही, मतलब जिस दिन सेल ऑफ कभी, देखिए ये सभी को पता है कि मार्केट गिरेगा ना कभी, तो, तो जिस दिन गिरेगा तो ऐसे कंपनीज जो कि कंपनी के नंबर्स खराब होने के बावजूद टॉप पे बैठे, तो ये स्टॉक सबसे ज़्यादा खतरनाक है। सो ये आप लोगों को पॉइंट यहाँ पे ध्यान में रखनी चाहिए। सो यही इसीलिए ये वीडियो मैंने यहाँ पे बनाया है। सो वीडियो को क्लोज करते हुए वापस कहना चाहूँगा, प्लीज़ इसको रिकमेंडेशन के फॉर्म में मत देख लेना, प्लीज़ अपनी खुद की स्टडी करना, जो मैं बार बार कहता हूँ, खुद स्टडी नहीं करोगे तो कोई मतलब नहीं है मार्केट में। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।